Hello students, welcome to MK Maths World. Students, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू, और जो हमारे साथ नए हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई स्टडी बेस्ड वीडियो आप तक पहुंच पाएँ।
स्टूडेंट, आज हम एट्थ क्लास का थर्ड चैप्टर लाए हैं, squares and square roots including cube and cube roots.
Student, हम थर्ड चैप्टर की एक्सरसाइज 3.1 कर रहे थे, आज हम उसके नेक्स्ट सम करेंगे।
स्टूडेंट 3.1 एक्सरसाइज का फोर्थ सम देखो, show that 7200 is not a perfect square. कहता है शो करो कि ये जो है परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ठीक है। तो इसके भी प्राइम फैक्टर बना के देखेंगे हम, अगर तो पेयर बना then it is a perfect square, otherwise नहीं होगा। नाउ स्टूडेंट इसके प्राइम फैक्टर बनाएंगे। सबसे पहले ये इवन नंबर है, ठीक है, लास्ट पे ज़ीरो है तो ये टू पे डिवाइड होगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन बच गया यहाँ पे, ट्वेल्व बन गया, तो टू के टेबल में ट्वेल्व कहाँ आता है, सिक्स पे, तो ये ज़ीरो ऐसे ही साथ में उतार लेंगे। ऐसे ही नेक्स्ट टू के टेबल में थर्टी सिक्स एटीन पे ज़ीरो साथ में आ जाएंगी, देन टू के टेबल पे नाइन पे एटीन ज़ीरो साथ में, अब टू के टेबल पे यहाँ पे टू फोर ज़ा एट, वन बच गया, टेन बन गया है ये, तो टू फाइव ज़ा टेन, ये ज़ीरो की ज़ीरो, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से टू पे टू टू ज़ा फोर, ये टू टू ज़ा फोर, फाइव से छोटा है ना फोर, तो वन बच गया यहाँ पे, ये टेन बन गया है, टू फाइव ज़ा टेन। अगर आपको ऐसे इजी लगता है तो आप ऐसे कर लो, नहीं तो आप सामने रफ में डिवाइड का साइन लगा के जैसे सिंपल डिवाइड करते हैं वैसे भी कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट ऑड नंबर आ गया तो ये थ्री पे जाएगा, थ्री ऑड है, ठीक है। देन लास्ट पे फाइव फाइव पे। अब यहाँ पे हमने देखा कि ये ग्रुप बन रहे हैं, ठीक है, लेकिन टू जो है वो बच गया, लेफ्ट हो गया, उसका कोई ग्रुप नहीं है, therefore because two is left, ठीक है, ग्रुप नहीं है उसका, therefore it is not a perfect square. Clear student? Now student next fifth sum है, which of following numbers are squares of odd number, second है इवन नंबर। हमने बताना है कि इनमें से कौन से नंबर जो हैं वो ऑड नंबर का स्क्वायर हैं और कौन से इवन नंबर का। तो स्टूडेंट इसके लिए आपको कुछ इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स जो हैं वो याद रखने हैं। यहाँ पे एक्सरसाइज के ऊपर बुक पे आपके पेज पे देखो, some important facts about square number. First है हमारे पास the square of an odd number is an odd number. हमेशा ही जो ऑड नंबर का स्क्वायर है वो ऑड आएगा। और सेकंड है square of an even number is an even number. Clear?
तो यही हम यूज़ करेंगे वहाँ पे। Now student answer क्या होगा फिफ्थ सम का? अब ऑड नंबर तो सभी को पता है ना, ठीक है, जो टू के टेबल पे ना आए, ठीक है, तो जो टू से डिवाइड हो जाए वो क्या है, इवन नंबर। तो यहाँ पे लास्ट पे हमने लास्ट डिजिट देखना होता है पूरे नंबर में, अगर तो वो ऑड है तो पूरा नंबर ऑड होगा, अगर वो इवन है तो पूरा नंबर इवन होगा। अब यहाँ पे जो ऑड नंबर है वो ऑड नंबर का स्क्वायर होंगे और जो इवन नंबर हैं इसमें वो इवन नंबर का स्क्वायर होंगे। क्लियर? यहाँ देखो आंसर में ये ऑड है, नाइन वाला नंबर लास्ट पे, सभी नाइन वाले जो हैं वो ऑड नंबर्स में आ जाएंगे और सिक्स और फोर वाले जो हैं वो इवन नंबर में आ जाएंगे। Clear student?
तो स्टूडेंट देखा कितने इजी वे से हमने ये टॉपिक सीखा है। ऐसी और स्टडी बेस्ड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। Thank you.